Hello guys, मैं हूं मैं Tech Zap से और आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको Samsung Galaxy Watch 2020 में परचेस करनी चाहिए कि नहीं। So let's get started. Galaxy Watch 3 के आने से इसकी प्राइस काफ़ी कम हो गई है और ये आपको अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड में मिल जाएगी अमेजन पे। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि galaxy watch और जो लेटेस्ट galaxy watch 3 है इनमें डिफरेंस कितना है। Galaxy Watch 3 14% थिन और 50% लाइटर है galaxy watch से, क्योंकि इसमें बैटरी galaxy watch से छोटी है, पर इसकी वजह से galaxy watch 3 की बैटरी लाइफ ओवरऑल कम हो जाती है। गैलेक्सी वॉच 1 की बैटरी है 472 mAh की, वहीं galaxy watch 3 की बैटरी है 340 mAh की। galaxy watch 3 में ज़्यादा स्टोरेज है, इसमें आपको एट जी बी की स्टोरेज मिलती है, वहीं galaxy watch 1 में आपको फोर जी बी की स्टोरेज मिलती है। galaxy watch 3 में बेजल्स थिन होने की वजह से इसका स्क्रीन साइज़ थोड़ा ज़्यादा है galaxy watch 1 से। galaxy watch 3 में आपको 1.4 इंच की स्क्रीन मिलेगी, वहीं galaxy watch 1 में आपको 1.3 इंच की स्क्रीन मिलती है। और galaxy watch 3 में आपको ECG और ब्लड प्रेशर का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि galaxy watch 1 में नहीं है। तो ये तो हो गए डिफरेंसेस। अब जानते हैं कि galaxy watch 1 दो साल बाद परचेस करना वर्थ है या नहीं। तो पहले इसके कुछ अच्छे पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। पहली चीज़ है इसकी स्क्रीन। ये 360 बाय 360 रेजोल्यूशन की स्क्रीन है, ओलेड टेक्नोलॉजी और Gorilla Glass DX plus protection के साथ, और ये देखने में काफ़ी क्लियर लगती है। सारे वॉच फेसेस इस पर बहुत क्लियर और शार्प नज़र आते हैं और इस डिस्प्ले की सनलाइट लेजिबिलिटी भी बहुत ही औसम है। मैं इस वॉच को एक साल से यूज़ कर रहा हूँ और इसकी स्क्रीन पे एक सिंगल स्क्रैच भी नहीं आया है, तो स्क्रीन पे स्क्रैचेस की टेंशन लेने की ज़रूरत तो आपको नहीं है। डिज़ाइन भी इसका बहुत अच्छा है। ये आपकी रिस्ट पर एक प्रॉपर वॉच जैसी लगती है, ना कि कोई smart watch, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। इसमें साइड्स पर मेटल और बैक पर प्लास्टिक यूज़ की गई है और ओवरऑल ये वॉच बहुत ही प्रीमियम फील होती है। बस मुझे इसमें ये कमी लगी कि जो मेटल की साइड्स हैं उस पर मेरी वाली वॉच पर थोड़े स्क्रैचेस आ गए हैं, तो वो एक मुझे थोड़ी प्रॉब्लम लगी। बैटरी लाइफ के मामले में ये वॉच बहुत बढ़िया है। ये मुझे चार दिन का बैटरी बैकअप दे देती है विदाउट ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, जबकि मैं इसमें कंटिन्यूअस हार्ट रेट मेजरमेंट भी ऑन रखता हूँ और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ ही ये तीन दिन का बैकअप दे देती है। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ एक दिन बैकअप कम हो जाता है। तो बैटरी बैकअप के मामले में मुझे कोई भी शिकायत नहीं है इस वॉच से। और चार्जिंग की बात करें तो इसके साथ आपको वायरलेस चार्जिंग डॉक मिलेगा, जिस पे आप इसे बहुत ईजिली चार्ज कर सकते हैं। इस वॉच को ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में तीन घंटे लग जाते हैं, जो कि ठीक है। रोटेटिंग बेजल, जो कि सिर्फ आपको सैमसंग की वॉच में ही देखने को मिलता है, वो बड़े ही कमाल का है। ये बहुत ईजिली रोटेट होता है और बहुत अच्छी क्लिकी फील है इसकी, और इस बेजल की वजह से इस smart watch को ऑपरेट करना बहुत ईजी हो जाता है।
इस वॉच को आप अलग अलग बैंड से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं और इसमें आप कोई भी 22 मिलीमीटर का बैंड लगा सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। सॉफ्टवेयर भी मुझे इसका बहुत अच्छा लगा। इस वॉच में आपको सैमसंग का tizen os मिलता है with latest one U I two point O. ये सॉफ्टवेयर बहुत ही ईजी टू यूज़ है और रोटेटिंग बेजल की वजह से इसको यूज़ करने का एक्सपीरियंस और भी बेहतर हो जाता है। इसमें आपके फ़ोन के सारे नोटिफिकेशन प्रॉपरली शो करता है और आप क्विक रिप्लाई भी कर सकते हैं, जिसमें आपको इमोजीज़ का ऑप्शन भी मिल जाएगा। ये सॉफ्टवेयर मोस्टली स्मूथ चलता है, पर वॉच को वीक में एक बार रीबूट करना पड़ता है बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए। आप इस वॉच से कॉल रिसीव और रिजेक्ट कर सकते हैं और इसमें बिल्ट इन स्पीकर होने की वजह से आप इस वॉच के थ्रू ही बात भी कर सकते हैं। और एक वॉच के हिसाब से इसकी कॉल क्वालिटी बहुत औसम लगी मुझे और इसके स्पीकर की भी काफ़ी आवाज़ लाउड और क्लियर है। फिटनेस और हेल्थ फीचर्स की बात करूँ तो इसमें आपको हार्ट रेट और स्ट्रेस मॉनिटर जैसे फीचर्स मिल जाते हैं और मैंने इसकी accuracy proper pulse rate measurement device से कंपेयर कर चुका हूँ और बिलीव मी गाइज ये बहुत ही एक्यूरेट हार्ट रेट शो करता है। स्ट्रेस मेजरमेंट वाला फीचर मुझे गिमिकी लगा और ये मोस्टली गलत ही स्ट्रेस लेवल शो करता है, पर हाँ, इसमें जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज वाला फीचर है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। फिटनेस फीचर्स में आप अपने डेली स्टेप्स काउंट कर सकते हैं, जिसकी एक्यूरेसी काफ़ी बढ़िया है। आप अपनी कैलोरीज बर्न काउंट कर सकते हैं, आपने कितने फ्लोर्स चढ़े वो भी काउंट कर सकते हैं और बाकी इसमें आपको अलग-अलग वर्कआउट के ऑप्शन भी मिलेंगे और कुछ एक्सरसाइज में तो ये वॉच रेप काउंट भी शो करेगी। इसमें स्लीप ट्रैकिंग भी होती है, पर उसके लिए आपको इसे पहनकर सोना पड़ेगा और ये आप काफ़ी डिटेल जान सकते हैं अपनी स्लीप के बारे में कि आपकी स्लीप ड्यूरेशन कितनी थी या डीप स्लीप और लाइट स्लीप कितनी थी, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ये फीचर मुझे काफ़ी अच्छा और एक्यूरेट लगा। बाकी फीचर्स की बात करूँ तो इसमें आप काफ़ी अच्छे अच्छे वॉच फेसेस स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपको एल्टीट्यूड मीटर और बैरोमीटर भी मिलता है, जिसकी वजह से अगर कोई स्टॉर्म आने वाला है तो ये प्रिडिक्ट कर देती है पहले ही प्रेशर चेंजेस को रीड करके, जो कि मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी। ये वॉच आपका हार्ट रेट कंटिन्यूसली मेजर करती रहती है, तो अगर आपका हार्ट रेट थोड़ा ज़्यादा चला जाता है नॉर्मल से या नॉर्मल से कम भी हो जाता है तो ये आपको अलर्ट कर देगी कि आपको चेकअप कराना चाहिए। तो ये फीचर भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसका। कुछ बिल्ट इन वॉच फेसेस में आपको हल्की सी टिकिंग साउंड भी सुनाई देगी, जिससे आपको एक रियल वॉच की फील मिलेगी और इससे ये पता चलता है कि सैमसंग ने छोटी-छोटी डिटेल्स पे बहुत ध्यान दिया है। एक और फीचर है जो कि बताना बहुत ज़रूरी है इस घड़ी के बारे में, जो कि है I P sixty eight और five A T M water resistance rating. For a watch this is very important because ये स्पोर्ट्स बारिश में या स्विमिंग के टाइम पे वॉच को सेफ टू यूज़ बनाता है। तो चलिए अब इस वॉच की कुछ कमियों के बारे में बात कर लेते हैं।
पहली कमी तो ये कि ये थोड़ी बल्कि और हैवी है बाकी वॉचेस के कंपैरिजन में, जिसकी वजह से इसे वर्कआउट के टाइम पहनने पर थोड़ी प्रॉब्लम होती है और स्लीप ट्रैकिंग के लिए भी इसे पहनना पॉसिबल नहीं है इसके साइज़ की वजह से। दूसरी कमी मुझे ये लगी कि इसके जो साइड के जो बटन्स हैं वो थोड़े हार्डर साइड पे हैं प्रेस करने में, तो अगर थोड़े सॉफ्ट होते तो ज़्यादा अच्छा होता। ये वैसे कोई बहुत बड़ा इशू तो नहीं है, पर मुझे जैसा लगा तो मैंने आपको बता दिया। और तीसरी कमी ये कि बहुत ही रेयर ओकेजन्स में इसका रोटेटिंग बेजल थोड़ा टाइट सा फील होता है रोटेट करने में, और फिर अपने आप ही एक दिन में ठीक भी हो जाता है। तो ये मुझे एक वियर्ड सी बात लगी। ये भी हो सकता है कि मेरे पास जो यूनिट है उसी में कुछ प्रॉब्लम हो, तो अगर ऐसा कुछ है तो प्लीज़ कमेंट करके आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। लास्ट जो कमी लगी मुझे वो है बिक्सबी। ये सैमसंग का वॉइस असिस्टेंट है, पर ये बहुत ही इनकन्सिस्टेंट वर्क करता है। ये कभी तो आपकी कमांड सही सुनेगा, बट मोस्टली तो ये इंडियन एक्सेंट समझ ही नहीं पाता। तो ये वॉइस असिस्टेंस तो मुझे बेसिकली यूजलेस ही लगा इस वॉच में। सीरी या फिर गूगल असिस्टेंट से कंपेयर करने के लायक भी नहीं है ये, टू बी ऑनेस्ट। चलिए तो मैं एज अ यूज़र अपना फाइनल ओपिनियन भी दे देता हूँ। अगर आप इस वॉच को डेली दिन भर पहन सकते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल गैजेट है। और ये वॉच आज लॉन्च के दो साल बाद 2020 में ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से भी कम में अवेलेबल है, जो इसको एक value for money smart watch बनाता है। एंड येस, आप इसे डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप एक सैमसंग फ़ैन हैं तो डिसअपॉइंट बिल्कुल नहीं होंगे। तो ये था मेरा experience plus review Samsung Galaxy watch का। आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। So thanks a lot for watching.